Vaishali का केला देश और दुनिया में प्रसिद्ध है, जहां कभी घर घर में केले की खेती होती थी, लेकिन कुछ दशक से केले की खेती से किसानों ने किनारा कर लिया था, जिसके कारण पर्व त्योहार में बड़े पैमाने पर केले दूसरे प्रदेशों से मंगाया जाता था। लेकिन फिर से हाजीपुर में केले की खेती आधुनिक तकनीक के सहारे शुरू किया जा रहा है, जिससे किसान साल में मोटी कमाई कर रहे हैं। खास बात यह है कि अब युवा भी सरकारी नौकरी के बजाय केले की खेती को तरजीह दे रहे हैं, जिस जिसका सबसे बेहतरीन उदाहरण सदर प्रखंड क्षेत्र के चांदी गांव निवासी रविंद्र सिंह, जिन्होंने सत्रह एकड़ में केले की खेती की है। रविंद्र सिंह बताते हैं कि एक साल में चार बार केले को बेचते हैं, जिससे एक साल में पाँच लाख तक की कमाई हो जाती है। उन्होंने बताया, छठ पर्व में केले की अहमियत अधिक है, इसलिए समय न सिर्फ Bihar बल्कि झारखंड तक केले की सप्लाई होती है। रविंद्र सिंह ने बताया कि बरसाइन केला साल में चार बार होता है, जिसका इस्तेमाल फल के साथ साथ सब्जी के रूप में भी किया जाता है। उन्होंने बताया कि आज के युवा सरकारी नौकरी के पीछे भागते हैं, लेकिन अगर युवा केले की खेती करे तो घर बैठे लाखों कमा सकते हैं। जानकार बताते हैं कि जिले के ग्रामीण इलाके में आज भी कई प्रकार की केले की खेती की जाती है, जिससे चिनिया, बरसाइन, अल्पमान, बतीसा, मुठरा शामिल है। बता दें कि विश्व प्रसिद्ध हाजीपुर के केले को जीआई टैग भी मिलने वाला है, जिसके बाद केले को एक नया आयाम मिलेगा और जिससे केले की खेती से किसानों ने मुंह मोड़ लिया था, उसे फिर किसान कर सकेंगे। अब किसान केले की खेती में फिर से वापस आ रहे हैं और दिन पर दिन किसान अब केले की खेती कर रहे हैं। वहीं रविंदर सिंह का यह बागवानी काफ़ी खूबसूरत है और लोग इसे देखने भी आते हैं। रविंद्र जी बताइए, कितने एकड़ में आपने केला के बागवानी लगाई है?
अभी यहाँ सत्रह एकड़ में केला की खेती हम कर रहे हैं और इसका जो है सो सब्जी इस केले का बरसाइना केला है।
हम्म। हम्म।
इसका सब्जी बहुत अच्छा टेस्टी होता है।
हम्म।
सब्जी बनाइए, कोफ्ता बनाइए और छठ पर्व में खास करके इसका महत्व तो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है Bihar पे और पूरे यूपी में इसका डिमांड होता है।
हम्म। हम्म।
छठ पर्व में हम लोग केला ज़्यादातर ज़्यादा रेट मिलता है।
कहाँ कहाँ सप्लाई होता है छठ पर्व के दौरान?
छठ पर्व में झारखंड है, अपना यूपी हो गया, दिल्ली जाता है, खास करके जहाँ बिहारी ज़्यादा निवासी कर रहे हैं उस क्षेत्र में इस केला को ज़्यादा डिमांड है।
हम्म। अच्छा, कितने टर्म साल में केला निकलता है?
साल में ऐसे मुख्यतः हम लोग चार से पाँच टर्म कटान करते हैं इसका केला का।
हम्म।
और मतलब उसको सेलिंग बोलिए कि चार चार से पाँच बार हम लोग उसको बेचते हैं और काफ़ी अच्छा है, मुनाफा भी बढ़िया है।
हम्म। हम्म।
केला की बागवानी इतने ज़्यादा मात्रा में लगाने का क्या इसके पीछे क्या उद्देश्य था?
उद्देश्य कुछ नहीं, हम लोग किसान परिवार से आते हैं और आज का युवा को देख रहे हैं कि सरकारी नौकरी के प्रति लोगों का ज़्यादा रुझान बढ़ा है, लेकिन हमारे जो हमारा सोच है, अपना युवाओं का जो सोच है कि नहीं, एक कृषि क्षेत्र में ही हम क्यों नहीं अपना खेती है और उसको आगे बढ़ा करके इसमें ही रोजगार हम क्यों नहीं प्राप्त करें।
हम्म।
तो इस तरह से हम लोग खेती को ज़्यादा बढ़ावा दे रहे हैं और खेती से अच्छा आय इनकम प्राप्त कर रहे हैं।
साल में कितने का आय हो जाता है लगभग?
साल में आय हो जाता है लगभग मोटा मोटी पाँच लाख के लमसम में आय हो जाता है।
अच्छा, कहाँ से ये पौधा लाते हैं आप लोग लगाने के लिए?
पौधा तो इसी में से जो पौधा रहता है उसका हम लोग फिर उसके जड़ से निकालते हैं, फिर जहां अगर पौधा मर गया है वहां फिर उसको रोप देते हैं।
क्या खर्च लग जाता होगा एक साल में?
एक साल में खर्च का जैसे है खेती का, उसमें मतलब थर्टी परसेंट खर्च आता है।
थर्टी परसेंट।
हाँ।
नाम बता दीजिए।
रविंद्र कुमार सिंह।
Vaishali से Local18 के लिए राजकुमार सिंह की रिपोर्ट।